पिछले कुछ दिनों में हमने ये देखने को मिला कि जो मार्केट थी वो डाउन हुई, फिर थोड़ी सी रिकवर हुई, फिर हमें कल डाउन देखने को मिला एंड फिर हमें अब ये देखने को मिल रहा है कि बिटकॉइन रिकवर हो रहा है। तो क्या ये एक इशारा है कि हमें बूम देखने को मिलने वाला है या डाउनफॉल? क्या ये एक इशारा है कि जो institutional मनी है वो वापस आ गई है, या ऐसा कोई रास्ता है कि जो बिटकॉइन है वो हिट करेगा हंड्रेड थाउजेंड डॉलर 2022 में? So hello everyone, welcome to Crypto News powered by Easyfi, hashtag no more with DeFi. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, सबसे पहले हम ये बात करेंगे कि क्या फोरकास्टिंग लगाई जा रही है बिटकॉइन के प्राइसेस को लेकर। फिर हम ये बात करेंगे कि अभी तक बिटकॉइन ने वन लाख डॉलर क्यों नहीं हिट किया। उसके बाद हम ये बात करेंगे कि पाँच हफ्तों की कांस्टेंट आउटफ्लो के बाद institutional इन्वेस्टमेंट अब फाइनली बैक है क्रिप्टो फंड्स में, वो भी बिटकॉइन के साथ। तो हम सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स डिस्कस करने वाले हैं एंड ये सब बातें आप सबके लिए जाननी बेहद ज़रूरी होने वाली है। सो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए ताकि आप हर एक पॉसिबल इंफॉर्मेशन को गेन कर सकें। तो अब हम स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि हम सब देख सकते हैं कि जो बिटकॉइन का प्राइस है वहाँ पर एक अनएक्सपेक्टेड बियरिश मूवमेंट देखने को मिली अभी जनवरी में। लेकिन क्या ऐसा कोई रास्ता है कि हमें वन लाख डॉलर देखने को मिल सकता है बिटकॉइन इस साल? इंटरनेट पूरा भरा हुआ है बिटकॉइन की प्राइस फोरकास्ट के साथ। फॉर एग्जाम्पल, कुछ एनालिस्ट ये सोचते हैं कि जो बिटकॉइन है वो वन मिलियन डॉलर हो जाएगा, पर कॉइन वन मिलियन डॉलर हो जाएगा आगे आने वाले दस सालों में। लेकिन कुछ ऐसा सोचते हैं कि जो बिटकॉइन का प्राइस है वो ज़ीरो हो जाएगा। काफ़ी फोरकास्टिंग की जाती हैं, जैसे कि एक फोरकास्टिंग ये की जा रही थी जिसमें उन्होंने ये कहा कि जो बिटकॉइन का प्राइस है वो वन लाख डॉलर हो जाएगा 2022 के मिड में। अदर हैंड ये एक्सपेक्ट किया जा रहा था, ये प्रिडिक्शंस लगाई जा रही थी जो यहाँ पर ये सोचते हैं कि जो बिटकॉइन का प्राइस है वो ड्रॉप हो जाएगा to as low as ten thousand dollar, जिसका मतलब ये है कि 2021 में जितने भी गेन्स हुए वो सब वाइप आउट हो जाएंगे। अभी की बात करें तो जो बिटकॉइन है वो ट्रेड हो रहा है around thirty six thousand dollar at the time of recording. और बात की जाए तो जो बिटकॉइन की सर्कुलेशन है वो इंक्रीज हो जाएगी, वो भी एवरेज ऑफ 6.25 बिटकॉइन जब तक इसकी नेक्स्ट हाफनिंग नहीं हो जाती अर्ली 2024 में, जिसका मतलब ये है कि जो माइनर्स है वो प्रोड्यूस करेंगे अबाउट 900 BTC हर दिन, और जिसका रिजल्ट ये होगा कि जून 2022 की एंड तक हमें टोटल ऑफ 1,62,900 बिटकॉइन देखने को मिलेंगे, क्रिएट हो जाएंगे इनटू द ईयर, जो पुश करेगा बिटकॉइन की सप्लाई को अबाउट 19 मिलियन डॉलर। अगर तब तक बिटकॉइन का प्राइस 1 लाख डॉलर हो जाता है तो ये यहाँ पर जो टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन है 128, 129, अ, परसेंटेज हाई देखने को मिलेगा इसकी ईयर ओपनिंग वैल्यूएशन से, जो कि अब है 875 बिलियन डॉलर।
कन्वर्सली अगर उल्टा सोचा जाए तो अगर ये ड्रॉप हो गया टेन थाउजेंड डॉलर तो यहाँ पर जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है बिटकॉइन की वो यहाँ पर डाउन देखने को मिलेगी एंड यहाँ पर seventy eight seventy nine percent का डाउन देखने को मिलेगा। तो ये था कि क्या फोरकास्टिंग लगाई जा रही है कि अगर टेन थाउजेंड डॉलर होगा तो मार्केट कैपिटलाइजेशन में क्या इफेक्ट आएगा, तो अगर वन लाख डॉलर होगा तो क्या आएगा। अब हम बात करते हैं कि बिटकॉइन ने अभी तक वन लाख डॉलर क्यों नहीं हिट किया। तो इस आर्ग्यूमेंट को और ज़्यादा कंटिन्यू करने के लिए हम सबसे पहले सिक्स मंथ्स का ग्राफ देखते हैं। तो जैसा कि आप सब स्क्रीन पर देख सकते हैं, जो कि सिक्स मंथ का टाइम फ्रेम चार्ट है, उसमें हमने ये देखा है कि ऐसा कोई भी सिंगल चांस नहीं है जहाँ पर जो बिटकॉइन की मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो वन ट्रिलियन डॉलर से ज़्यादा हुई है। सिमिलरली ऐसी कोई भी ऐसा चांस नहीं है जहां पर जो बिटकॉइन की मार्केट वैल्यूएशन है वो यहां पर ड्रॉप हुई है वो more than 190 billion dollar six months में। मीन्स हम ये कह सकते हैं कि ड्रास्टिकली ये ज़्यादा राइज भी नहीं हुआ एंड फॉल भी नहीं हुआ। जो बिटकॉइन की मार्केट है जैसे हम देखने को मिल रही है एज पर हिस्टोरिकल डाटा, यहाँ पर ये दिखा रहा है कि यहाँ पर ज़्यादा कैपिटल को अट्रैक्ट किया गया है देन इट्स स्प्लिटिंग, जो इंडिकेट कर रहा है कि क्यों जो प्राइस पर यूनिट है वो रैली हुआ है। 14,000% हमें रैली देखने को मिली है जनवरी 2014 से। तो अब हम उस आर्ग्यूमेंट पे आते हैं कि क्यों अब तक ऐसा नहीं हुआ है। तो वजह है अनसर्टेनिटी। जो अनसर्टेनिटी होती है ना उसकी बहुत सारी ब्रांचेज होती हैं, चाहे वो यहाँ पर रेगुलेटरी ट्रबल्स हो, चाहे वो यहाँ पर पैनिक सिचुएशन क्रिएट हो जाए, बिटकॉइन मार्केट में कुछ हुआ, करेक्शन आई है, तो ये चीज़ हमें काफ़ी ऑलमोस्ट टू ईयर्स से देखने को मिल रही है एंड वो भी इन अ रो। काफ़ी रीजंस हैं जिनकी वजह से मार्केट में काफ़ी फ्लक्चुएशन देखने को मिली है एंड इस बात पे आप सभी एग्री करते होंगे, आप इस बात को भी डिनाई नहीं कर सकते। तो यहाँ पर अनसर्टेनिटी एक वजह दिख रही है। हम जानते हैं काफ़ी रीजंस हैं जो मार्केट की सिचुएशन को डिफाइन करते हैं एंड आप भी उससे वाकिफ़ होंगे। एंड अब हम ये बात करते हैं कि जो institutional क्रिप्टो फंड्स हैं, ऐसा देखा जा रहा है कि पाँच हफ्तों में पहला इनफ्लो होता हुआ दिखा है। बात करते हैं नियरली 14 मिलियन डॉलर अब आ गया है वापस बिटकॉइन के institutional फंड्स में, वो भी ओवर द पास्ट वीक। लेकिन जो इथीरियम बेस्ड प्रोडक्ट्स हैं वो अभी भी उनमें एक आउटफ्लो देखने को मिल रहा है। कांस्टेंट आउटफ्लो के पाँच हफ्तों के बाद institutional इन्वेस्टमेंट अब ऐसा दिख रहा है कि वो फाइनली बैक हैं क्रिप्टो फंड्स में, वो भी बिटकॉइन के साथ as asset of choice rather than ether, क्योंकि जो ईथर है उनमें एक मीन्स फेवर नहीं दिख रहा है जब। तो जो रिसर्चर्स हैं उन्होंने ये रिपोर्ट किया कि ये जो इनफ्लोज है वो तब आते हैं जब यहाँ पर हमें प्राइस वीक देखने को मिलता है, जिसका मतलब ये है कि यहाँ पर जो इन्वेस्टर्स हैं वो इसे एज अ बाइंग अपॉर्चुनिटी समझ रहे हैं एंड ये जो करंट प्राइस लेवल है वो उन्हें एक अपॉर्चुनिटी दिख रहा है। ये पहला टाइम है पाँच हफ्तों में पहली बार कि यहाँ पर हमें नेट पॉजिटिव इनफ्लो देखने को मिली है 14.4 मिलियन डॉलर की एंड जो यहाँ पर वापस आ गई है मार्केट में।
जो एनालिस्ट और ट्रेडर्स हैं वो यहाँ पर एंट्री पॉइंट्स ढूंढ रहे थे। ऐसा कहा जा रहा है कि जब बिटकॉइन बाउंस हुआ एंड जब प्राइस आया उसका थर्टी सिक्स थाउजेंड डॉलर अभी चल रहा है, तो इस पॉइंट को वो एज अ हम कह सकते हैं बाइंग अपॉर्चुनिटी समझ रहे हैं एंड यहाँ पर हमें institutional इनफ्लो होता हुआ दिखाई दे रहा है। जो बिटकॉइन था वो अपने सिक्स मंथ लो पे चला गया था थर्टी थ्री थाउजेंड डॉलर ड्यूरिंग हमें मंडे को देखने को मिला, लेकिन फिर रिकवरी देखने को मिली, टेन परसेंट रिटर्न देखने को मिला एंड थर्टी सिक्स थाउजेंड डॉलर अभी ये चल रहा है द टाइम ऑफ रिकॉर्डिंग। तो क्या जो स्पॉट मार्केट मोमेंटम है वो इसी डायरेक्शन में कंटिन्यू रहेगा एंड जो वीकली institutional इनफ्लोज हैं वो इसी तरह फॉलो होते रहेंगे? आपके क्या ओपिनियंस हैं हमें कमेंट सेक्शन में बताना ना भूलें। We will come again with another such information. Stay tuned and follow Finstreet for more such updates.